So hello guys, welcome to my YouTube channel Ritik technical support. इस वीडियो में हम आपको बताएंगे ओप्पो डिवाइस में सरनेम ऑप्शनल क्या होता है और वहाँ पे आपको क्या फील करना रहेगा, क्या भरना रहेगा, वो हम आपको बताएंगे। ठीक है, वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप लोग हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल के आइकन को प्रेस कर लेना है। आमतौर पे ये जो फीचर है, जब आप लोग अपना गूगल अकाउंट क्रिएट करेंगे तब आपको ये फीचर देखने को मिलेगा। लाइक अभी हम अपने फ़ोन में गूगल अकाउंट यहाँ पे क्रिएट करते हैं और आपको एकदम डीपली बताते हैं कि कहाँ पे वो फीचर मिलेगा। जैसे कि यहाँ पे हमने इस पर क्लिक किया, देखिए यहाँ पे आ गया हमारा सरनेम ऑप्शनल। ठीक है, फर्स्ट नेम आ गया, सरनेम ऑप्शनल आ गया। इसमें काफ़ी लोग कंफ्यूज होते हैं कि इसमें हमको क्या भरना रहता है। तो देखिए इसमें क्या भरना रहेगा आपको, जैसे कि मेरी सरनेम है भगत, ठीक है, ऑप्शनल की वजह से आप लोग दिक्कत में आ जाते होगे, बट ऑप्शनल को आप इग्नोर करिए। सिंपल आपको अपना यहाँ पे सरनेम डालना रहेगा। जैसे कि मेरा नाम है ऋतिक और मेरी सरनेम है भगत, ठीक है, तो यहाँ पे हम डाल दूंगा ऋतिक और भगत, ठीक है, इस तरीके से, और नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा तो ये सेटअप रेडी हो जाएगा। तो सिंपल आपको इस तरीके से सरनेम ऑप्शनल में फिल करना रहेगा, टाइप करना रहेगा। Okay, so topic is cover. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Jai Mata Di.